नमस्कार, LIVE BIHAR देख रहे हैं आप। Bihar में बेरोजगारी एक बहुत ही बड़ी समस्या है। Bihar में ही नहीं बल्कि पूरे देश में बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या है और इस कोरोना काल में यह समस्या और भी बड़ी होती चली गई, क्योंकि पिछले साल यानी 2020 लगभग तीन करोड़ लोगों ने अपनी नौकरियां गंवाई, यानी कि बेरोजगार हो गए। ऐसे में Bihar के लोगों के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि Bihar में तीन बड़ी कंपनियां लगभग आठ सौ छियासी करोड़ रुपए निवेश करने जा रही है। आपको बता दें कि आईटीसी, ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज और भगवती फूड्स प्राइवेट लिमिटेड को इकाइयां स्थापित करने और विस्तार के लिए भूमि आवंटित कर दी गई है। इसमें आईटीसी और भगवती फूड्स खाद्य प्रसंस्करण इकाइयां स्थापित करेंगी, वहीं ब्रिटानिया बिस्किट बनाएंगी। इन तीनों कंपनियों में करीब तेरह सौ को रोजगार मिलेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सात निश्चय योजना पार्ट टू में रखते हुए उच्च प्राथमिकता में रखा गया है। खासकर नए निवेशकों को लाने पर जोर है। इस क्रम में मंगलवार को एक महत्वपूर्ण कदम बढ़ाया गया है। राज्य सरकार ने आईटीसी, ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज और भगवती फूड्स प्राइवेट लिमिटेड को इकाइयां स्थापित करने और विस्तार के लिए भूमि आवंटित कर दी है। यह कंपनियां राज्य में आठ सौ छियासी करोड़ का निवेश करेगी। वहीं नए रोजगार के अवसर भी सृजित होंगे। राज्य सरकार ने बीते दिनों औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति में कई बदलाव किए थे। बियाडा ने भी बीते दिनों जमीन की दरों में कटौती की थी। हालांकि इसकी अधिसूचना जारी न हो पाने के कारण कई महीनों से उद्योग के जमीन संबंधित प्रस्तावों पर फैसला नहीं हो पा रहा था। आत्मनिर्भर Bihar बनाने के संकल्प के क्रम में नए उद्योग लगाने के लिए तीन कंपनियों को जमीन दी गई है। मंगलवार को हुई बियाडा की प्रोजेक्ट कमेटी की बैठक में तीनों कंपनियों को जमीन देने की बात कही गई। आईटीसी को चीन निगम से हाल ही में मिली महवल मुजफ्फरपुर की साठ एकड़ जमीन आवंटित की गई है। कंपनी यहां खाद्य प्रसंस्करण की बड़ी इकाई स्थापित करेगी। इसमें पहले चरण में पाँच सौ उन्नीस करोड़ का निवेश किया जाना है। वहीं पाँच सौ से अधिक लोगों को रोजगार दिया जाना है। ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड को सिकंदपुरा बिहटा में बिस्किट एवं बेकरी उत्पादन के लिए पाँच एकड़ जमीन दी गई है। इसमें करीब तीन सौ करोड़ के निवेश का दावा किया गया है। वहीं ढाई सौ से अधिक लोगों को रोजगार भी मिलेगा। इसके अलावा Bhagwati foods private limited Kolkata भी यहां खाद्य प्रसंस्करण इकाई स्थापित करने जा रही है। कंपनी को सिकंदपुरा बिहटा में साढ़े सात एकड़ जमीन बियाडा ने आवंटित किया है। इसमें सड़सठ करोड़ रुपए निवेश और पाँच सौ अड़तालीस लोगों का नियोजन प्रस्तावित है। तो यह Bihar के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि तीन बड़ी कंपनियां Bihar में निवेश करने जा रही है। इससे लोगों को रोजगार मिलेगा और लोगों की जो परेशानियां हैं वो दूर होगी। आप LIVE BIHAR के साथ बने रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
एच एस Bihar अब बन गया है LIVE BIHAR.